Module 194, Treatment of Cyclothymic Disorder, CBT. तो कॉग्निटिव बिहेवियरल इंटरवेंशन की जब हम बात करते हैं तो हमें पता है कि we are talking about the cognition. तो बेसिकली कॉग्निशन को क्यों फोकस किया जाता है? इसलिए फोकस किया जाता है because it is said कि जो इनकी प्रोसेसिंग है कॉग्निटिव, वो जो है uh, वो बड़ी सेलेक्टिव होती है, यानी ये आम तौर पर जो इनकी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग है वो बाइज्ड होती है। अब जब हम ये कहते हैं कि बहुत से लोग जो हैं वो कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन को जो है वो एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं, तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये है कि बेसिकली जो स्टिमुलस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होती है वो उसमें से सिर्फ जो नेगेटिविटी है या जो नेगेटिव एसोसिएशंस हैं उनको वो प्रोसेस करते हैं, जो बाकी चीज़ें हैं उनको वो प्रोसेस नहीं करते। That's why कि जो उनकी कॉग्निशंस हैं वो डिस्टॉर्टेड होती हैं। तो जब कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग की हम बात करते हैं तो हमें पता है कि हम ए बी सी की बात कर रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि एक्टिवेटिंग इवेंट क्या था, उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि बिलीफ, उसका थॉट प्रोसेस क्या था, फिर हमें पता है कि सी उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या थे। तो जब हम ये देखते हैं कि उसका थॉट प्रोसेस क्या था, तो हम उसके थॉट प्रोसेस को जो है वो अनहेल्पफुल जो थॉट्स होते हैं उसको हेल्पफुल थॉट के साथ चेंज करने की कोशिश करते हैं। इसके साथ साथ हम उसके अंदर सेल्फ मॉनिटरिंग, इस जो एबीसी चार्ट है इसकी हेल्प से हम बेसिकली उसके अंदर क्या चीज़ डेवलप कर रहे हैं, सेल्फ मॉनिटरिंग। हम उसको ये अवेयरनेस या ये इंसाइट दे रहे हैं कि किन किन इवेंट्स में जो है वो उसको प्रॉब्लम आता है, बिहेवियरल प्रॉब्लम आता है और किस किस्म की कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन जो हैं वो उसको एक्सपीरियंस करता है। जिस वक्त सेल्फ मॉनिटरिंग के थ्रू बच्चे को ये पता चलना शुरू हो जाता है कि अच्छा ये मेरे ट्रिगर्स हैं, तो वो अपनी कॉग्निशंस के ऊपर काम ज़्यादा बेहतर तौर पे कर सकता है। और जैसे ही वो अपनी कॉग्निशंस पे ज़्यादा बेहतर तौर पे काम कर सकेगा, उससे उसका बिहेवियर चेंज होगा और उसकी वजह से उसके इमोशंस जो हैं वो भी चेंज होंगे। तो बेसिकली जो कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग है उसके साथ साथ हम बच्चे को सेल्फ मॉनिटरिंग में भी ट्रेंड करते हैं। अब सेल्फ मॉनिटरिंग में हम बच्चे के साथ ये भी करते हैं कि वो आ, सिर्फ इस चीज़ को भी आ, का ख्याल भी रख सकता है कि उसके इमोशंस किस तरह चेंज हो रहे हैं, ठीक है। तो जैसे ही उसको क्यूज़ मिलना शुरू होंगे तो उसकी हेल्प से भी जो उसकी बिहेवियर है आ, वो इम्प्रूव होना शुरू हो जाएगा जैसे ही उसको इंसाइट डेवलप होगी। देन प्रॉब्लम सॉल्विंग, जो इमोशनल डिसरेगुलेशन है, हम बात करते हैं कि साइक्लोथीमिया में बेसिकली बच्चा इमोशनल डिसरेगुलेशन जो है उसको एक्सपीरियंस कर रहा होता है। तो इमोशनल डिसरेगुलेशन क्या है कि एक स्टिमुलस है, उसको आपने देखा और आप उससे डिस्टर्ब हुए और आपका रिएक्शन था जो था वो मल्टीपल टाइम्स था, यानी जितना रिएक्शन ड्यू होना था उससे ज़्यादा आप एक्सप्रेस कर रहे हो। तो इसका मतलब क्या है कि जो प्रॉब्लम सॉल्विंग है वो पुअर है। जब हम ये कह रहे हैं कि प्रॉब्लम सॉल्विंग पुअर है तो इसका मतलब है कि बच्चे की प्रॉब्लम सॉल्विंग के ऊपर काम करने की ज़रूरत है। एंड डेफिनेटली प्रॉब्लम सॉल्विंग की स्ट्रैटेजीज वही है कि सबसे पहले हम प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करेंगे, उसके पॉसिबल सॉल्यूशंस देखेंगे। अच्छा, अब जो बच्चे होते हैं certain time they are not able to find out a multiple solution of the problems, तो उनके साथ बैठ के आपको ब्रेन स्टॉर्मिंग करनी है। ब्रेन स्टॉर्मिंग के थ्रू क्या होगा, you can give some additional points for solving problem, ठीक है। तो उनमें से फिर वन बाय वन वो जो है प्रॉब्लम के जो सोल्यूशन है उनको वैल्यूएट करेगा, उसके प्रो एंड कॉन्स देखेगा, उसकी प्रैक्टिकलिटी देखेगा, फिर जो सा उसको लगेगा कि प्रैक्टिकल है उसको सबसे पहले यूज़ करेगा, और अगर वो वर्क कर जाए वेल एंड गुड, नहीं करेगा तो वन बाय वन वो सबको करेगा। उसके बाद उसको वो रीएवैल्यूएट करेगा और इस तरह से वो ये देखेगा कि जो उसका प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। जब वो ये प्रोसेस करेगा तो उसको बेसिकली प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी आ जाएगी। और ऐसे लोग जिनको अपनी लाइफ में प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी आ जाती है उनकी मूड डिसरेगुलेशन जो है और जो इफेक्ट इंस्टेबिलिटी है वो कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि अगेन हम वही बात करते हैं कि जो थॉट प्रोसेस है वो बेसिकली आपके बिहेवियर को डिटरमिन करता है और आपकी इमोशनल स्टेट को डिटरमिन करता है। Thank you.